हाय फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है education job update YouTube channel पे। बिहार सरकार की न्यू भर्ती 2022 में आपका वेरी वेरी स्वागत है। 14000 पदों पर भर्ती है विद्यालय में, जैसे कि उर्दू शिक्षकों की बहाली का तैयारी। जैसे कि आप सभी को पता है, अगर आप पहली बार हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बगल बेल आइकन प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन प्रेस कर दे। प्रारंभिक व मध्य स्कूलों में 14000 उर्दू शिक्षकों की बहाली की तैयारी, जैसे कि संवाददाता पटना पटना की ओर से यह आवेदन सूचना आ चुका है कि प्रदेश में प्रदेश के प्रारंभिक एवं मध्य स्कूलों में 14000 उर्दू शिक्षकों की बहाली की तैयारी है। शिक्षा विभाग ने इसका आकलन कराया है। हालांकि अंतिम निर्णय सरकार के स्तर से लिया अभी नहीं गया है, लेकिन निर्णय आने वाला है और निर्णय इस पर फैसला हो भी चुका है। कैबिनेट से इसकी मंजूरी पास कर दी गई है। पटना में बैठे हुए जो, जो भी पदाधिकारी हैं शिक्षा मंत्री की ओर से, जैसे कि आप सभी को पता है शिक्षा मंत्री वर्तमान के अभी चंद्रशेखर बाबू जी हैं और जैसे कि आपको बताया जा रहा है बिहार के भी स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव जी हैं और बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री के तौर पे नीतीश कुमार जी हैं। तो बिहार में जो भी वैकेंसियाँ आता है उसको काफ़ी तौर से वैकेंसियाँ को पब्लिश किया जा रहा है और इसमें आप लोगों के बीच का काफ़ी बहुत बड़ा योगदान होता है। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि वीडियो को देखेंगे तो आप वीडियो को पूरा देखेंगे, तब जाके आपको पूरा समझ में आएगा कि इसकी वैकेंसी की जो डिटेल है, शुरुआत है, कब तक चलेगा और आवेदन कब से होगा। इस वीडियो में आप लोग पूरा इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, सारा डिटेल आप लोग को समझ में आ जाएगा। जैसे कि सरकार के स्तर से निर्णय लिया जाएगा। प्रदेश के प्रारंभिक स्कूलों में अभी 24,000 से अधिक शिक्षक पढ़ा रहे हैं। प्रदेश में 24,000 से अधिक शिक्षक पढ़ा रहे हैं। शिक्षा विभाग चाहता है कि अधिक से अधिक रिक्तियां निकाली जाए और जानकारों का कहना है कि हालांकि प्रारंभिक और माध्यमिक शिक्षक नियोजन में उर्दू के अच्छे खासे पद खाली रह गए हैं। जैसे कि बताया जा रहा है उर्दू का जो भी सीट है सभी विद्यालय में बहुत सा अभी खाली है, क्योंकि उर्दू का भी टीचर देना अनिवार्य है। किसी किसी में जो उर्दू का बच्चे रहते हैं मैट्रिक में, मध्य विद्यालय में, उच्च विद्यालय में, तो वहाँ पे काफ़ी कठिनाइयाँ होती हैं, उसे उर्दू समझ में नहीं आता है। उर्दू का टीचर है ही नहीं तो पढ़ाएगा क्या।
तो इसीलिए सरकार ने सोचा है कि अधिक से अधिक इस चीज़ को दिया जाए ताकि आने वाले बच्चे को कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी का सामना न करे, करना पड़े और देखते रहें। तो मैं आप लोगों से यही एक गुजारिश चाहता हूँ और जॉब से संबंधित जो भी वीडियो आता है आप तक डायरेक्ट पहुँचता है मेरे चैनल के माध्यम से, आप लोग ज़रा सपोर्ट करें। और इसी भाई का एक वेबसाइट भी है जिनका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ भी आप लोग मुझे विजिट कर लें और मेरे फेसबुक पेज को भी आप लोग फॉलो कर लें ताकि अपडेट आप लोग को हर एक तरह से मिलता रहेगा। तो सीधे आप लोग को इस वीडियो का पूरा अपडेट दिखा रहा हूँ। जैसे कि कहा जा रहा है ये रिक्तियाँ कैसी भरी जाएगी, इसके विषय में काफ़ी बच्चे को जानकारी चाहिए। इस संबंध में उच्च स्तरीय विचार मंथन चल रहा है। हालांकि इससे पहले विभाग आकलन करा रहा है कि असल में सरकारी स्कूलों में उर्दू पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी है। तो सरकार ने जनगणना के अनुसार इस चीज़ का आकलन ले रहा है कि जो विद्यार्थी है, जो विद्यालय है, उस विद्यालय में विद्यार्थी की संख्या कितनी है जो उर्दू पढ़ने वाला है, ताकि उसे समझ में आए, उर्दू का टीचर दे दें, ताकि ऐसा ना हो कि उर्दू का टीचर दे दें और विद्यार्थी आए नहीं। इसीलिए सरकार का सोच है कि हम पहले आकलन कर लेंगे, उसके बाद उसकी वैकेंसी हम जल्दी पब्लिश करेंगे। तो बताया जा रहा है कि विद्यालय की संख्या कितनी है। विद्यालय की संख्या बात की जाए तो चौदह हज़ार रिक्त पदों के हिसाब से प्रदेश में आप लोगों के बीच एक वैकेंसी निकाला जा रहा है, जो इतनी सीटें खाली हैं बिहार में और बच्चे इसके पढ़ के भविष्य बने। तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक।